गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं poonam yogi आपके अपने यूट्यूब चैनल योगी CSIR से। तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए हमारा नया टॉपिक। तो देखते हैं आज के हमारे इस नए टॉपिक में क्या है। तो चलो पढ़ते हैं आज के हमारे इस नए टॉपिक को। आज का हमारा टॉपिक है Autoradiography। देखते हैं कि Autoradiography के अंदर किसकी, किस तरीके से स्टडी की जाती है सैंपल की। Autoradiography करके उसको किसी रेडियो एक्टिव सबस्टेंस के द्वारा सैंपल को लेबल किया जाता है और लेबल करने के बाद में उसका डिस्ट्रीब्यूशन करके उसकी स्टडी करते हैं Autoradiography के अंदर। जो Autoradiography होती है यह एक प्रकार की बायो एनालिटिक टेक्निक, टेक्निक होती है जो बायोलॉजिकल सैंपल में काम में ली जाती है। जो भी बायोलॉजिकल जो सैंपल होगा लैब के अंदर, जो भी हमारा सैंपल है उस सैंपल की स्टडी करने के लिए इस Autoradiography का यूज किया जाता है। यह Autoradiography एक प्रकार की बायो एनालिटिक टेक्निक, टेक्निक होती है। रेडियो एक्टिव जो सबस्टेंस होता है, इस रेडियो एक्टिव सबस्टेंस से लेबल्ड सैंपल को डिस्ट्रीब्यूशन की विजुअलाइज करने के लिए यूज किया जाता है। कि बायोलॉजिकल जो सैंपल होगा हमारे पास लैब के अंदर, उस सैंपल को सबसे पहले इस रेडियो एक्टिव सबस्टेंस के द्वारा लेबल करेंगे। लेबल करने के बाद जो सैंपल होगा उसके डिस्ट्रीब्यूशन को विजुअलाइज करने के लिए इस Autoradiography का यूज किया जाता है। इस टेक्निक के थ्रू एक पर्टिकुलर टिश्यू, सेल ऑर्गेनेल्स या अदर पार्टिकल्स या अदर प्लेस पर प्रेजेंट रेडियो एक्टिव मटेरियल को डिटरमाइन किया जाता है। कि यह जो Autoradiography जो टेक्निक होती है, इस टेक्निक के द्वारा जैसे कोई पर्टिकुलर टिश्यू होगा, किसी टिश्यू को, किसी टिश्यू की स्टडी करनी है तो इस Autoradiography का यूज कर सकते हैं। सेल, किसी भी सेल के पार्टिकल्स को, सेल ऑर्गेनेल्स की अगर स्टडी करनी है तो उन सेल्स की स्टडी के लिए भी इस Autoradiography का यूज किया जाता है। इन सेल और टिश्यू के अलावा भी अगर कोई अदर प्लेस या अदर बॉडी का कोई भी पार्ट है, सैंपल है कोई भी, तो उसको रेडियो एक्टिव मटेरियल को डिटरमाइन करने में भी इस टेक्निक का यूज किया जाता है। यह टेक्निक टू टाइप्स से होती है, इन विवो Autoradiography और इन विट्रो Autoradiography होती है। अब बात करते हैं इन विवो Autoradiography की, कि इन विवो जो Autoradiography होती है क्या होती है। इन विवो Autoradiography, इस रेडियोग्राफी के अंदर कैसे देखेंगे कि इसके अंदर जो रेडियो एक्टिव सबस्टेंस को थिन टिश्यू या कंप्लीट बॉडी में माउथ द्वारा इंजेक्ट द्वारा ट्रांसमिट किया जाता है, इंजेक्शन के द्वारा इसे ट्रांसमिट किया जाता है। कि इन विवो जो Autoradiography होती है इसके अंदर जो भी रेडियो एक्टिव जो सबस्टेंस होगा उसको टिश्यू या फिर कोई भी कंप्लीट बॉडी है उसके अंदर ट्रांसमिट करवाते हैं तो उसे या तो माउथ के द्वारा ट्रांसमिट करवाएँगे या फिर उसको इंजेक्शन के द्वारा उसे ट्रांसमिट करवाते हैं।
या टेक्निक होती है जो लेबोरेटरी के अंदर जो एनिमल्स प्रेजेंट होते हैं उनकी मेटाबॉलिक स्टडी, डिजीज मॉनिटरिंग व ड्रग्स डेवलपमेंट एक्सपेरिमेंट में इसका यूज किया जाता है। जो इन विवो ऑटोरेडियोग्राफी होगी इसका यूज लेबोरेटरी जो एनिमल्स होंगे उनके अंदर जो मेटाबॉलिक स्टडी करेंगे उन एनिमल्स की, उनके डिजीज मॉनिटरिंग एंड उनके अंदर जो ड्रग्स डेवलपमेंट का होगा उनके एक्सपेरिमेंट के अंदर इस इन विवो ऑटोरेडियोग्राफी का यूज किया जाता है। अब बात करते हैं इन विट्रो ऑटोरेडियोग्राफी क्या होती है। जो इन विट्रो ऑटोरेडियोग्राफी होगी या बॉडी के से बाहर किसी इंस्ट्रूमेंट में की जाती है। इसमें सेलुलर कंपोनेंट से सैंपल जैसे डीएनए, आरएनए, प्रोटीन या लिपिड को आइसोलेट करते हैं और इन्हें रेडियो एक्टिव सबस्टेंस द्वारा लेबल किया जाता है। कि हमने देखा कि ऑटोरेडियोग्राफी थी उसकी दो टेक्निक थी, एक तो थी इन विवो ऑटोरेडियोग्राफी, सेकंड थी in vitro, in vitro autoradiography. In vivo autoradiography के अंदर अगर किसी रेडियो एक्टिव सबस्टेंस को अगर उसके अंदर ट्रांसमिट करवाना था तो या तो उसे माउथ के द्वारा ट्रांसमिट करवा रहे थे, सेल किसी टिश्यू या फिर बॉडी पार्ट्स के अंदर, या फिर उसे इंजेक्शन के द्वारा उसके अंदर ट्रांसमिट करवाया जा रहा था। उसका जो एक्सपेरिमेंट था वो किस में किया जा रहा था, जो लेबोरेटरी के अंदर जो एनिमल्स थे उनके अंदर, उसके अंदर उनके metabolic study, metabolic study disease monitoring के लिए उनका यूज किया जा रहा था या फिर ड्रग्स डेवलपमेंट एक्सपेरिमेंट के लिए उस टेक्निक का यूज किया जा रहा था। जो इनविट्रो ऑटोरेडियोग्राफी थी उनका यूज किया जा रहा था, जैसे मान लो कोई भी सैंपल है उसके सेलुलर कंपोनेंट में उस सैंपल को क्या कर रहे थे, सेल के बाहर किसी भी इंस्ट्रूमेंट में इसकी की जाती है। इनविट्रो का मतलब बाहर, वीवो का मतलब सेल के अंदर। इसके अंदर सैंपल के रूप में जैसे डीएनए हो गया या फिर आरएनए, प्रोटीन या लिपिड में से किसी भी एक को लेके आइसोलेट करते हैं। आइसोलेट करने के बाद उसे रेडियो एक्टिव सबस्टेंस के द्वारा उसे लेबल किया जाता है। अब बात करते हैं इसके प्रिंसिपल की कि यह जो टेक्निक है यह टेक्निक रेडियो एक्टिव सबस्टेंस की रेडियो एक्टिविटी पर डिपेंड करती है। जो ऑटोरेडियोग्राफी जो टेक्निक है यह रेडियो एक्टिव सबस्टेंस की रेडियो एक्टिविटी पर डिपेंड करती है कि कितने सबस्टेंस, कितने रेडियो एक्टिव सबस्टेंस पे उसे सबस्टेंस सबस्टेज किया गया है, तो उसकी एक्टिविटी, उसकी जो सक्रियता है रेडियो एक्टिव, उस पर डिपेंड करता है कि कितनी क्वांटिटी के अंदर उसको रेडियो एक्टिव सबस्टेंस द्वारा उसे लेबल किया गया है, तो उस एक्टिविटी पर डिपेंड करता है। इसमें कॉमनली जैसे हाइड्रोजन, कार्बन चौदह, आयोडीन एक सौ पच्चीस, पी बत्तीस एंड सल्फर पैंतीस आदि का यूज करते हैं। इसमें जो रेडियो एक्टिव सबस्टेंस को फोटोग्राफी इमल्सन के कॉन्टैक्ट में रखा जाता है, जिसमें gelatin substance and silver halide के क्रिस्टल प्रेजेंट होते हैं। कि हमने देखा कि कॉमनली क्या होता है कि इसमें जैसे hydrogen three, carbon fourteen, iodine one hundred twenty five, P thirty two and S जो थर्टी फाइव होगा उनके इनका आदि का यूज किया जाएगा। जो रेडियो एक्टिव जो सबस्टेंस होंगे उनको फोटोग्राफी इमल्सल के कॉन्टैक्ट के अंदर इनको रखा जाता है। ये जितने भी सारे आइसोटोनिक है, इन आइसोटोनिक को ही क्या बोलेंगे, रेडियो एक्टिव ये सबस्टेंस है, इन्हीं के द्वारा उन्हें फोटोग्राफी इमल्सल के कॉन्टैक्ट में रखा जाता है। जिसमें क्या होता है, जिलेटिन सबस्टेंस एंड जो सिल्वर हैलाइड के जो क्रिस्टल होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। ये क्रिस्टल होते हैं जो रेडिएशन को इमिट करते हैं, जिसके कारण क्या होगा, जो सिल्वर हैलाइड होगा वो मेटल के अंदर चेंज हो जाता है और डार्क कलर के बॉन्ड प्राप्त करता है। कि जो क्रिस्टल थे वो क्रिस्टल क्या करते हैं, रेडिएशन को इमिट कर रहे हैं, रेडिएशन इमिट करेंगे जिसके कारण जो सिल्वर हैलाइड था वो क्या होगा, मेटल के अंदर चेंज हो रहा है। मेटल के अंदर जैसे वो कन्वर्ट हो जाता है तो ये क्या करेंगे, डार्क कलर के बॉन्ड प्राप्त हो जाएंगे इन्हें। इसके बाद इस ऑटो रेडियोग्राफी को क्या करते हैं, माइक्रोस्कोप के द्वारा इसकी स्टडी कर ली जाती है कि जो सैंपल हमें मिल चुका है उसको ऑटो रेडियोग्राफी जो मिला है हमें रेडियोग्राम को माइक्रोस्कोप के द्वारा उसकी स्टडी कर ली जाती है। ये जो ऑटो रेडियोग्राफी होगी यह डार्क रूम में होगी कि बंद कमरे के अंदर होती है जहाँ पे अंधेरा हो, या फिर किसी बंद बॉक्स के अंदर इस ऑटो रेडियोग्राफी को करवाया जाता है। अब बात करते हैं इस ऑटो रेडियोग्राफी की मेथड्स की, कि इस ऑटो रेडियोग्राफी के अंदर क्या करते हैं कि सबसे पहले अपन सैंपल है, सैंपल को क्या करते हैं, इस ऑटो रेडियोग्राफी पे इसको स्लाइड के ऊपर इसको रख देते हैं। सैंपल को रखने के बाद देखते हैं, सबसे पहले सैंपल को तैयार किया जाता है ऑटो रेडियोग्राफी के ऊपर कि सबसे पहले ऑटो रेडियोग्राफी में सैंपल प्रिपेयर किया जाता है। इसके लिए एनिमल टिश्यू या सेलुलर कंपोनेंट से डीएनए, प्रोटीन, आरएनए आदि का सैंपल की फॉर्म में आइसोलेशन किया जाता है। कि सबसे पहले क्या करेंगे, सैंपल को प्रिपेयर करते हैं ऑटो रेडियोग्राफी के अंदर। उसके बाद में जिस भी सैंपल के हमें क्या करनी है, स्टडी करनी है, उस एनिमल टिश्यू या फिर जो सेलुलर कंपोनेंट्स था हमारे पास में जो सैंपल था उसके अंदर या तो डीएनए लेंगे या प्रोटीन या फिर आरएनए आदि में से किसी एक को आइसोलेट करेंगे। उस सैंपल को आइसोलेट करने के बाद में उस सैंपल को क्या करते हैं, रेडियो एक्टिव सबस्टेंस के द्वारा के सॉल्यूशन में उसे डीप करवाया जाता है। जैसे ही उसको डीप करवाते हैं तो रेडियो एक्टिव सबस्टेंस से क्या हो जाएगा, वो लेबल हो जाएगा। डीप करवाया, डीप करवाने के बाद में रेडियो एक्टिव सबस्टेंस के द्वारा लेबल करते हैं। लेबल करने के बाद में यह क्या होती है, यह जो टेक्निक होगी डार्क रूम या क्लोज बॉक्स के अंदर परफॉर्म की जाती है। जो रेडियो एक्टिव सबस्टेंस से लेबल्ड सैंपल को जेल में लोड करते हैं कि रेडियो एक्टिव सबस्टेंस के द्वारा जो सैंपल अपन, अपन ने क्या किया था, लेबल किया था, उस सैंपल को क्या करते हैं, जेल के अंदर लोड करवा देते हैं। अब लोड करवाने के बाद में यह जो लोड होगा, वो जो जेल होगा वो नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन या फिर स्लाइड पर ट्रांसफर करवा देते हैं। नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन होता है, इसी नाइट्रोसेलुलोज के द्वारा अपन फिंगरप्रिंटिंग का भी डिस्क्रिप्शन करते हैं। अब बात करते हैं कि इस स्लाइड को फोटोग्राफी इमल्सन सॉल्यूशन के अंदर रखा जाता है। अब ये जो फोटोग्राफी इमल्सन होगा सॉल्यूशन, इस फोटोग्राफी के इमल्सन में क्या करेंगे, जो सिल्वर ब्रोमाइड का होगा उसका सॉल्यूशन प्रेजेंट होता है, उसका सॉल्यूशन प्रेजेंट होगा था, था इसके अंदर क्या होगा, इसमें photography and x ray film present होती है जो सेलुलोज एसिटेट्स की बनी होती है। जो फोटोग्राफी इमल्सन सॉल्यूशन के अंदर इसको रखने के बाद रेडियो एक्टिव सबस्टेंस रेडिएशन क्या करेगा, इमिट करेगा। जैसे रेडियो एक्टिव जो सबस्टेंस होगा वो रेडिएशन को इमिट करेगा। जो सिल्वर हेलाइड था हमारे पास में, जो सिल्वर ब्रोमाइड थे, वो किसमें चेंज हो जाएँगे, मेटल के अंदर चेंज हो जाते हैं, मेटल के अंदर रिड्यूस हो जाएँगे और क्या करेंगे, डार्क बॉन्ड अपेयर करते हैं और डार्क बॉन्ड हमें प्राप्त हो जाता है। इसके बाद में क्या होगा कि इसके बाद में जो सैंपल को क्या करते हैं, वाटर से वॉश करते हैं, जिससे फ्री पार्टिकल्स रिमूव हो जाएँगे। कि जो सैंपल हमें मिलेगा, जो डार्क बॉन्ड अपेयर प्राप्त होता है, उसके अंदर जो सैंपल होगा उसे अपन वाटर से वॉश करेंगे। वाटर से वॉश करने के बाद में जो फ्री पार्टिकल्स होंगे वो वहाँ से रिमूव हो जाते हैं और क्या होगा, फोटोग्राफी फिल्म पर क्या हो जाता है, ट्रांसफर करते हैं। और जो रेडियो एक्टिव सबस्टेंस होगा, रेडियो एक्टिव सबस्टेंस से निकलने वाली जो रेडिएशन होगी या फिर जो एनर्जी होगी, उसके अकॉर्डिंग इस स्लाइड पर क्या बन जाते हैं, बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाता है, बॉन्ड प्राप्त हो जाते हैं। तो देखते हैं, सबसे पहले अपन ने क्या लिया था, एक कोई भी एनिमल सेल्स थी, एनिमल की जो अपन के पास एक सैंपल था, उस सैंपल को क्या करते हैं, सबसे पहले इस ऑटो रेडियोग्राफी के अंदर सैंपल को प्रिपेयर किया जाता है। प्रिपेयर करने के बाद में जो भी हमारे पास सेल कंपोनेंट था या फिर कोई भी एनिमल सेल्स थी, उस सैंपल को सबसे पहले क्या करते हैं, आइसोलेट करते हैं। आइसोलेट करेंगे, आइसोलेट के फॉर्म में डीएनए, आरएनए, प्रोटीन कुछ भी हो सकता है। इसको आइसोलेट करने के बाद क्या करते हैं, इसको इंक्यूबेट करवाया जाता है। इसको जो इंक्यूबेट कराएँगे वो कोई भी आइसोटोनिक हो सकता है। ये जो आइसोटोनिक होगा ये अगर हाई लेवल के अंदर होगा तो जो मेटल का जो, जो मेटल के अंदर जो रिड्यूस होगा वो ज़्यादा, ज़्यादा मात्रा में, ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर होगा, और अगर वो हाई लेवल का होगा तो वो, वो और भी ज़्यादा मात्रा के अंदर क्या होगा, मेटल रिड्यूस करेगा, डार्क बॉन्ड प्राप्त हो जाएँगे उसके में। उसके बाद में क्या करते हैं, ये सैंपल है जिसको अपन ने आइसोटो, आइसोटोनिक किया है रेडियो एक्टिव सबस्टेंस के द्वारा, उसको क्या करते हैं, स्लाइड के ऊपर उसको ट्रांसफर कर देते हैं। स्लाइड के ऊपर ट्रांसफर करेंगे सैंपल को, ट्रांसफर करने के बाद इस सैंपल को क्या करते हैं, इस फोटोग्राफी इमल्सन के अंदर डीप करवाते हैं। डीप करवाएँगे तो डीप करवाने के बाद में क्या होगा, इसके अंदर जो फोटोग्राफिक इमल्सन में जो सिल्वर ब्रोमाइड था वो किसके अंदर चेंज हो जाते हैं, सिल्वर ब्रोमाइड होते हैं वो जो मेटल के अंदर कन्वर्ट हो जाएँगे।
मेटल के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। जो रेडियो एक्टिव सबस्टेंस होगा उसके अंदर क्या होता है, जो रेडिएशन होती है वो इमिट होगी। रेडिएशन जैसे इमिट होगी, जो सिल्वर हैलाइड होगा वो मेटल के अंदर रिड्यूस हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे रेडिएशन इमिट हो रही है, रेडिएशन जैसे ही इमिट होगी तो यहाँ पे क्या हो रहा है, मेटल का फॉर्मेशन हो रहा है। मेटल क्या हो रही है, मेटल के अंदर कन्वर्ट हो रहा है जो सिल्वर हैलाइड था। आगे बाद में क्या करते हैं, इसको जो सैंपल था उसे क्या करते हैं, वाटर के द्वारा उस सोल्यूबल को वॉश करते हैं। वॉश करने के बाद में क्या होगा, जो पार्टिकल्स बचेंगे उन्हें रिमूव कर देंगे, वो रिमूव हो जाएँगे वहाँ से। और जो हमारे पास जो सैंपल बचेगा, जो सैंपल था उसे क्या कर दे, उसे वो एक्सपोज हो जाएगा। फोटोग्राफिक फिल्म या एक्सरे फिल्म के द्वारा उस सैंपल को एक्सपोज कर देते हैं। बाद में हमें क्या होता है, हमें एक क्लियरली इमेज प्राप्त हो जाती है तथा ऑटो रेडियोग्राफी के बाद में इस सैंपल को क्या करते हैं, अच्छे से उसकी स्टडी करते हैं। ठीक है, ऑटो रेडियोग्राफी के अंदर क्या करते हैं, इसमें इमेज फॉर्मेशन की रिजोल्यूशन क्या होती है, रेडियो आइसोटोप की एक्टिविटी पर डिपेंड करती है कि कितनी क्वांटिटी के अंदर उसके रेडियो एक्टिव आइसोटोप प्रेजेंट है, उसकी एक्टिविटी कितनी है, उसके ऊपर डिपेंड करती है उसकी रिजोल्यूशन। कि ऑटो रेडियोग्राफी में इमेज फॉर्मेशन की जो रिजोल्यूशन पावर होगी वो उसके आइसोटोप, आइसोटोनिक पे डिपेंड करती है कि कितनी क्वांटिटी के अंदर उसका आइसोटोप है, आइसोटोनिक है। यदि अगर जो रेडियो आइसोटोप होगा जो लो एनर्जी के अंदर होगा, जैसे एच थ्री है, तो क्या होगा, केवल कुछ ही एजीबा, एजीबी या जो सिल्वर हैलाइड होंगे वो मेटल के अंदर चेंज होंगे, जिससे क्या होगी, शार्प इमेज प्राप्त होती है। और यदि अगर जो आइसोटोप, अगर जो रेडियो आइसोटोप है वो अगर हायर एनर्जी के अंदर है, लाइक जैसे आयोडीन 125 पे है, तो क्या होगा, जो सिल्वर ब्रोमाइड होंगे, जो सिल्वर हैलाइड है, वो अधिक मात्रा में सिल्वर मेटल के अंदर रिड्यूस हो जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है, डार्क इमेज हमें प्राप्त होती है। अब बात करते हैं ऑटो रेडियोग्राफी की एप्लीकेशन या इसके यूजेज की, कि इस ऑटो रेडियोग्राफी का यूज अपन किस किस चीज़ के अंदर कर सकते हैं। ऑटो रेडियोग्राफी का यूज डीएनए की वेरियस प्रॉपर्टीज को डिटरमाइन करने के अंदर किया जा सकता है। पर्टिकुलर सबस्टेंस जैसे ऑर्गेनेल्स, मेटाबोलाइट्स आदि की पोटी में अमाउंट एंड लोकेशन को आइडेंटिफाई करने के अंदर भी इस ऑटो रेडियोग्राफी का यूज किया जा सकता है। किसी पर्टिकुलर टिश्यू में रेडियो एक्टिव सबस्टेंस की लोकल लोकेशन को डिटरमाइन करने के अंदर भी इस रेडियो एक्टिव ऑटो रेडियोग्राफी का यूज किया जा सकता है।
सेल में मेटाबॉलिक एक्टिविटी को डिटरमाइन करने के अंदर भी इस ऑटोरेडियोग्राफी का यूज किया जाता है। एंड लास्ट है ड्रग्स एक्सपेरिमेंट में वेरियस टाइप की डिजीज डायग्नोसिस के अंदर भी इस ऑटोरेडियोग्राफी का यूज किया जाता है। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है। और अगर वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना, और अगर वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि वीडियो की आने वाली हर एक नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.